नमस्कार दोस्तों, ये आज मेरे द्वारा solar charge controller मंगवाया गया है। solar charge controller के अंदर किस प्रकार का क्या क्या होता है वो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। solar charge controller के द्वारा आप कोई भी बैटरी जो है वो सोलर से चला सकते हो। इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे। सोलर के द्वारा आप जो भी बैटरीज है उसको चार्ज कर सकते हो और दिन के अंदर सोलर का बैकअप बहुत ही अच्छा होता है। मेरे पास 170 वाट की सोलर पैनल है जिसका उपयोग मैं करता हूँ और 12 वोल्टेज की बैटरी जो है वो एक घंटे के अंदर 12 एच वाली है, एक घंटे के अंदर चार्ज हो जाती है और दिन में पूरा लोड जो है सोलर से चलता है। आप भी इसको चला सकते हो। अभी मैं इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। मैंने 20 एम्पियर का मंगवाया था जो ज़्यादा गर्म हो रहा था solar charge controller. अभी मैंने 30 एम्पियर का मंगवाया है। अब इसको देखते हैं कि ये क्या कंडीशन में रहेगा। जितनी ज़्यादा एम्पियर का मंगाओगे उतना ही गर्म कम होगा। और बाद में आप जैसे मान लो कि आज मेरे पास 170 वाट की सोलर पैनल है, कल को एक और प्लेट भी लेके आता हूँ तो इसकी आराम से वो लग जाएगी। इसलिए आप जब भी लेके आओ तो अपने भविष्य का प्लान देख करके ही लेके आएँ। और अभी मैं इसको ओपन करता हूँ। ये देखिए, इसको हम साइड में कर देते हैं, solar charge controller, ठीक है। और ओहो, 12 वोल्टेज, ये 10 एम्पियर का आया है। मैंने 30 एम्पियर का ऑर्डर दिया था, 30 एम्पियर का ऑर्डर दिया था, इसने 10 एम्पियर का भेज दिया। ये कंपनी वाले जो हैं इस प्रकार से एक प्रकार से जो ऑर्डर हम देते हैं वो मिलता नहीं है। चलो अंदर खोल के और देखते हैं। ऑर्डर जो दिया था मैंने 30 एम्पियर का दिया था और इसके अंदर देखो आपके सामने है, आपके सामने सब कुछ खोला है। इसमें 30 एम्पियर का नहीं आया, 10 ही एम्पियर का आया। खोल के अंदर से और देखते हैं किस प्रकार का क्या क्या है। ये इंडेक्स है, ये है solar charge controller, ठीक है। अब यहाँ हम देखते हैं 10 एम्पियर, ये देखिए 12 वोल्टेज, 24 वोल्टेज, 10 एम्पियर का आया है और इसको हम 130 वाट तक चला सकते हैं। ये बिल्कुल गलत है और ये 10 एम्पियर का उन्होंने भेज दिया। ऑर्डर दिया था मैंने 30 एम्पियर का। और इस प्रकार से जो ऑनलाइन हम सामान मंगाते हैं उसके अंदर जो कंपनी वाले हैं वो फ्रॉड करते हैं। देखिए ये मैंने पूरा 30 एम्पियर का मंगवाया था और मेरे पास 10 एम्पियर का आया है। आपके सामने अनबॉक्सिंग किया है। बैक साइड में तो मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि यहाँ पे एड्रेस है मेरा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे नहीं दिखाया। और ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल नया पड़ा हुआ है, यहाँ कुछ भी कटिंग नहीं है। आपके सामने खोला है इसको।
और पूरा का पूरा जो है ये मैं पहले उसको कहने वाला भी था कि ये इसको आप चेक कर लें पहले, लेकिन उन्होंने अनबॉक्सिंग नहीं किया और ये पूरा का पूरा इस प्रकार से ओपन है। ऊपर प्लास्टिक की बॉडी है, यहाँ मेटल की बॉडी है। लेकिन मैंने मंगवाया था तीस एम्पियर का और आया है मेरे पास दस एम्पियर का। तो इसको तो वापस करना ही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि ये लोग जो हैं इस प्रकार से करते हैं। और ये हम वापस करेंगे क्योंकि कोई काम की बात नहीं है। मेरे पास 170 वाट का था और इसका डिस्क्रिप्शन देख मैं दिखाऊंगा आपको जो मैंने ऑर्डर दिया था, और उसका डिस्क्रिप्शन भी इस वीडियो के साथ मैं जोड़ूंगा, स्क्रीन पर आपको लेके चलूँगा। लेकिन अब परेशानी किसको होती है? परेशानी होती है हमको, क्योंकि हम ऑर्डर देते हैं कुछ और मिलता कुछ और है। और ये जो कंपनी है ना, इस कंपनी ने तो बिल्कुल ही इसी प्रकार से कर रखा है। एक तो इन्होंने 10 एम्पियर का दे रखा है जिसपे 480 वाट दे रखा है, ठीक है। ये वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। आल थोड़ी इसमें लाइट आ रही है इसके अंदर, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन ये अभी 10 एम्पियर का ही दिया है। ये गाइडलाइन बिल्कुल गलत देते हैं। 10 एम्पियर में 480 वाट दे रहे हैं और यहाँ 10 एम्पियर में 130 वाट आया है, ठीक है। ये अभी कैमरे की लाइट है, दिख नहीं रहा है, तो अब इसको रिटर्न करना पड़ेगा, कोई इलाज नहीं है। अभी मैंने आपको दिखाया था जो ऑर्डर अनबॉक्सिंग करके, और वो यही ऑर्डर है, और इसका जो एमआरपी वगैरह है वो भी है, और चार सौ चौबीस रुपये है। उसमें सेलर ने बिल भी नहीं दिया था, और इसको अभी मैंने रिटर्न किया है, अभी अप्रूव्ड नहीं हुआ रिक्वेस्ट। अभी मैं इसको दिखाता हूँ, इसका पूरा डिटेल दिखाता हूँ। देखिए हम लाइव देखेंगे सारी किस चीज़। अभी इसका रेट है थोड़ा कम कर दिया है, चार सौ चौबीस का मंगवाया था, अभी चार सौ उन्नीस का हो गया है। ये मैंने मंगवाया था, ठीक है। जो मैंने वीडियो में दिखाया वो सेम है। अभी आपके सामने ये सारी इमेज भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये टोटल चीज़ सेम है सारी की सारी, जैसे मैंने आपको दिखाया था। अब यहाँ पे देखिए सेलर ने क्या मेंशन कर रखा है, वो डिटेल मेन चीज़ है वो वो देखते हैं हम। ये देखिए यहाँ पे तीस एम्पियर चार सौ अस्सी वाट, इसको देख करके और मैंने ऑर्डर दिया था, आपके सामने है, आंखों के सामने, ठीक है। तो यहाँ पे ये सेलर इस प्रकार से करते हैं, इन्होंने भेज दिया मेरे को दस एम्पियर का, ठीक है, और मैंने मंगवाया था तीस एम्पियर का। अभी भी आप चाहो तो इसका सेलर का नाम बता देता हूँ मैं। सेलर का नाम देखिए यहाँ पे मिल जाएगा आपको, कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर का नाम मिलेगा।
देखते हैं अभी सेलर का नाम ये रहा, ठीक है। रेटिंग दे रखी है इसको 4.5 की। अब रेटिंग देने वाले भी पता नहीं क्या करते हैं, या फर्जी रेटिंग दे रखी होगी। तो ये जो सेलर है, आप चाहो तो ये ऑर्डर खुद दे करके देख सकते हो, ठीक है। कैश ऑन डिलीवरी कर देना और आप पहले पैकेट को खुलवा लेना और उसके बाद उसको चेक कर लेना। तो ये सेलर है, आप ये ऑर्डर दे देना कभी भी, मैं इसका लिंक भी डाल दूंगा। ये ऑर्डर दोगे ना तो आपको 10 एम्पियर का ही मिलेगा, यहाँ इसने 30 एम्पियर का दे रखा है, ठीक है। एक तो ये है ऑनलाइन में फ्रॉड का तरीका, क्योंकि कुछ लोग इसको चेक नहीं करते हैं और सोचते हैं मेरे पास सेम ऑर्डर आया है, ठीक है। अभी मैं एक और दिखाता हूँ इसका, इसी सेलर का यही प्रोडक्ट एक और है 10 एम्पियर का, ये 30 एम्पियर का आ गया। 30 एम्पियर का देखिए रेट चार सौ नब्बे रुपये है, एक 10 एम्पियर का। ये देखिए HASTHIP, ये यही कंपनी है सेम टू सेम। अब इसका दिखाता हूँ मैं, देखिए ये 10 एम्पियर का है, ठीक है। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए 10 एम्पियर, ठीक है। इसने वॉट कितना दे रखा है, 240। 10 एम्पियर का जो होता है वो 130 वाट तक सपोर्ट करता है, और इसने सॉरी 240 दे रखा है, मैंने आप शायद आपको 140 बोल दिया, 240 दे रखा है। और 10 एम्पियर का जो है वो 240 वाट तक सपोर्ट नहीं करता है, 130 वाट तक सपोर्ट करता है। तो ऑनलाइन में इस प्रकार से ये लोग करते हैं। तो जब भी आप प्रोडक्ट मंगाएं तो पहले उसकी जानकारी ले लें, क्योंकि मैंने भी इसकी कोई जानकारी नहीं ली थी और सोलर प्लेट जो है पहली बार ही हम लेके आए, तो सोचा हम ऑनलाइन ख़रीद लेते हैं, मार्केट में मिला नहीं। मार्केट में मिल रहा था तो महंगा मिल रहा था, लेकिन वो महंगा है लेकिन चीज़ जैसी है वैसी वैसी हमें मिल जाती है। लेकिन ऑनलाइन में इस प्रकार से अपने सामने हो सकता है। तो इस प्रकार से मैंने आपको दो एग्जांपल दिखा दिए। आप चाहो तो ये प्रोडक्ट मंगा के देख लेना, 10 एम्पियर का आएगा लेकिन यहाँ 130 वाट का आएगा। आप चाहो तो मंगा के देख लेना। मेरा जो भी वीडियो होता है लाइव सबूत के साथ होता है और आपके सामने सब कुछ क्लियर हो रहा है ये चीज़, ठीक है। सूचना अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी प्रकार की जानकारियाँ और भी आपको मिलती रहेंगी, तो थोड़ा सा सचेत रहें, सावधान रहें, उसके बाद ही प्रोडक्ट जो है वो ख़रीदें। थैंक यू, धन्यवाद।